माणावदर सीट के यूथ मोटिवेटर करसन भाई बापू ने आम आदमी पार्टी से ताल ठोंककर लड़ाई को पेचीदा और मुकाबले को त्रिकोणीय बना दिया है। यहां से विधायक जवाहर पैथलजी चावड़ा ने सबसे कम उम्र में कांग्रेस से चुनाव लड़कर रति भाई सुरेजा को साल 2002 में हराया था। इसके बाद 2002, 2007, 2012 और 2014 में जीत हासिल की। साल 2017 में कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए। अब ऐसे में कहीं ना कहीं इस बदले हुए तेवर में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का तड़का बीजेपी को मुश्किल में डालने को तैयार है।
नमस्कार, स्वागत है आपका गुजरात किरण में। और इस समय हम मौजूद हैं जूनागढ़ की ग्रामीण विधानसभा माणावदर में, जहां पर लगातार सबसे कम उम्र में जवाहर चावड़ा विधायक बने, लेकिन उसके बाद जीतने के बाद अब इस बार बीजेपी का दामन उन्होंने थाम लिया और बीजेपी से चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं पर आम आदमी पार्टी से गांधीवादी विचारक करसन भाई चुनाव लड़ करसन भाई बापू चुनाव लड़ रहे हैं और उन्होंने बीच में दाव फंसाकर इस मुकाबले को और दिलचस्प बना दिया है। हमारे साथ मौजूद है माणावदर से आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी करसन भाई बापू। कैसे देखते हैं आप राजनीति को गांधीवादी तरीके से चलाना चाहते हैं, लंबे समय से इसी मार्ग पर चल रहे हैं, क्या लगता है आपको कि क्या वाकई में राजनीति गांधीवादी मार्ग पर चल पाएगी?
बिल्कुल चल पाएंगे। और मैं तो आपको इनवाइट करता हूं कि जो मेरा प्रवास चल रहा है, मैं कैंडिडेट हूं और मैं पॉजिटिव बोलूं वो तो स्वाभाविक है। प्रवास में चलिए, लोगों की आंख पढ़िए, लोगों का फेस पढ़िए। आज तक पैसों से, शराब से चुनाव जीता जाता, पहली बार शायद जब से मैं समझ रहा हूँ, पहली बार एक भी शराब की बोतल नहीं, एक भी मत पैसे की खरीदी से नहीं, लोगों का उत्साह से मैं जीतूंगा। और बात जहाँ तक है, डेमोक्रेसी की इज्जत संभालना है, गांधी जी का विचारों को संभालना है, तो लोगों को फ्री रखना चाहिए। सोच और राष्ट्र प्रेम की साथ और एक्चुअल वर्क जो है उसके साथ चुनाव में उतरना चाहिए। पहली बार आज़ादी के बाद मैं देख रहा हूँ कि लोग पहली तारीख चुनाव डेट की वेट कर रहे हैं। वो लोगों को जो प्यार है, वो लोगों के दिलों की जो आवाज़ है, आप आइए मेरे साथ, बापू बापू बापू, और कट्टर ईमानदार पार्टी आम आदमी पार्टी केजरीवाल साहब की वेट कर रहे हैं। बहुत चाणक्य आपने भी देखे होंगे, आप तो मीडिया जगत में है, बहुत चाणक्य देखे होंगे। कई चाणक्य अपने अपने घर में इस चुनाव में सो जाएंगे, क्योंकि सही चाणक्य वो है जो न्यूट्रली कुछ डिक्लेयर करे। आज तक बीजेपी के खरीदे हुए चाणक्य लोगों को मोरल को डाउन करते थे कि बीजेपी आ जाएगी, आ जाएगी। आइए मैदान में आइए कि देखते हैं गुजरात में कितनी सीट लाती है। 27 इयर्स के बाद ये जे आम आदमी पार्टी कैंडिडेट, मैं आपके माध्यम से बोलूँगा, पाँच ये सरकार तो हमारी बन रही है और पाँच साल के बाद जब चुनाव आएंगे ना, हम गांव-गांव में प्रवचन करने या प्रवास करने नहीं जाएंगे। गांव में सिर्फ एक बोर्ड लगेगा, यदि हमने काम किया है तो वोट दीजिए, बात खत्म। और आज 27 ईयर के बाद बीजेपी के पास काम बताने के लिए कोई शब्द नहीं है, जो करोड़ एंड करोड़ रुपीस का खर्चा कर रहे हैं, धाक धमकी मिल रही है, प्रेशराइज कर रहे हैं, लोगों में बंटवारा कर रहे हैं। यूनाइटेड करने वाली पार्टी होनी चाहिए, तब गांधी जी राष्ट्र और डेमोक्रेसी की इज्जत संभाला जाता है। और सेल्फ सेल्फिश लोग बोलते हैं ना, यदि कोई भी बंदा हो या कोई भी पार्टी हो, इतना सेल्फिश नहीं होना चाहिए, नेशन फर्स्ट होना चाहिए। और ये लोग खुद को और पार्टी को फर्स्ट मानते हैं, कहीं ना कहीं देश को जो मार्ग पे नहीं जाना चाहिए वहाँ ये लोग भेज रहे हैं, लेकिन हम नहीं भेजेंगे, हम आ रहे हैं।
बापू, जिस सादगी से आप रहते हैं, आपको पता है ये सादगी राजनीति से आजकल चली गई है। राजनीति बड़े लब्बो लुबाब का विषय हो गई है। राजनीति महंगे मोबाइल, राजनीति महंगी वेशभूषा का पर्याय हो गई है। क्या लगता है कि ये जो वेशभूषा आपकी है, ये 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 बापू, ये वेशभूषा क्या वाकई में जो क्रांति गांधी लेकर आए थे वो क्रांति अनवरत जारी है या कहीं ना कहीं वो रुक गई है?
सत्रह साल हो गया
क्योंकि आप, ये सवाल मेरा राजनीतिक नहीं है, आप मन से बताइएगा इसका जवाब।
जी। ये वेशभूषा का देखो, ये तो अंदर से अच्छा लगता है तो मेरे जिंदगी जी रहा हूँ। मैं वेशभूषा का कोई लाभ लेने के लिए थोड़ा आया हूँ। मैं, मैं ऋषि हूँ और सं-, संसारी बंदा भी ऋषि हो सकता है। मैंने शास्त्र और मैं, मैं गीता जी का उपासक हूँ। गांधी जी का तो हुई, लेकिन उससे भी आगे गीता जी का उपासक हूँ। और बात रही इस उस, वो, जो सादगी और आज आप ये कहना चाहते हो कि कुछ फेंको और मत पाओ, वही चलता है, ये सादगी कैसे चलेगी? मैं भी फेंक रहा हूँ, लेकिन मैं अच्छा सोच। आप आइए मेरी सभा में आइए, लोगों की दिलों की आवाज़ सुनिए। मैं बोल रहा हूँ कि यदि मैं एक दारू की बोतल आपको दूंगा, आप एक घंटा या तो एक रात एंजॉय में रहेंगे। आपको कोई पार्टी लाख दो लाख देगी तो आप एक महीना या दो महीना एंजॉय रहेंगे। मेरा तरीका, जो आप पर्सनल क्वेश्चन कर रहे हो ना, मेरा तरीका ये है, जब बिन राज की भी मैं ये करता हूँ कि हारे हुए को मैं बताता हूँ कि खड़ा हो तो इसके लिए पैदा नहीं हुआ है, तो राष्ट्र की सेवा के लिए, अपने माँ बाप का नाम बड़ा करने के लिए। और मेरा मेन काम ही यूथ मोटिवेशन का है। हाँ, तो मैं भी देता हूँ लोगों को, लेकिन अच्छी सोच देता हूँ, अच्छा फ्यूचर देता हूँ। हारे हुए बंदे को, हारे हुए फैमिली को, वहाँ से लड़का या लड़की को एजुकेशन या तो मोटिवेशन देके उसको एक भूख लगाता हूँ कि I want to do something, मुझे कुछ करना है। और आज कई लोग ऐसे हैं जो क्लास वन है, क्लास टू है, क्लास थ्री है, बिजनेस में करोड़पति है। जब मुझे सामने मिलते हैं, मैं तो उसको जानता भी तक नहीं होता, लेकिन बोलते हैं बापू दस साल पहले आपको सुना था, तब से भूख लगी थी कुछ करने की, आज कर लिया। यदि आपको नहीं सुना होता तो कहीं मजदूरी करते होते, तो अच्छा लगता है। और आज पच्चीस साल पहले या कई साल पहले जैसे लोग थे कि किसी एक ने बता दिया और डाल दिया वोट, आज वो साइकोलॉजी लोगों में नहीं है। लोग जानते हैं कि किसके हाथ में हमारे बच्चों का फ्यूचर सेफ है और इसीलिए मुझे बहुत प्यार करते हैं। और आठ तारीख को मैं आपको इनवाइट करता हूं कि मेरे विजय सरघस में जरूर आइए।
बापू, गरीब और गरीब हुआ, अमीर और अमीर हुआ, ये वर्तमान की परिभाषा है। और लोकतांत्रिक अधिकारों की जो पूर्ति एक जमीन स्तर पर लोगों को मिलनी थी, वो कमोवेश मिली और उसकी तरक्की या उसकी गति बहुत कम है। क्या लगता है आपको कि वाकई में इसको पूरा होना चाहिए और लोगों को उनके लोकतांत्रिक अधिकार पूर्ण रूपेण मिलनी चाहिए?
बिल्कुल मिलने चाहिए। और ये हुआ नहीं है, इकोनॉमिकली इनबैलेंस की बात करते हो आप बेसिकली, जो नक्सलवाद है आसाम में, जो नागावाद है, जो अलग अलग वाद है, जो राष्ट्र के अहित में है, वो आए कहाँ से? वो पैदा हुए नहीं, उसको पैदा किया गया है। पहले कांग्रेस ने किया, बाद में बीजेपी ने किया। किसी लिए इनबैलेंस जिसके पास है उसके पास बहुत है। गवर्नमेंट कंपनियों को करोड़ एंड करोड़ रुपीस माफ करती है, क्यों भाई? इलेक्शन चुनाव के फंडिंग के लिए कहीं ना कहीं आप क्यों चल पड़ी है? आप चलती है, समझो कि दिल्ली में चली, पंजाब में चली, गुजरात में भी चलेगी। आप वही तो केजरीवाल जी भी वही कहते हैं कि यदि मेरी पास वन लाख करोड़ है तो डिसाइड मुझे करना है कि ये दो कंपनी में बांटना है या तो पूरे गुजरात में बांटना है। यदि मैं दो कंपनी को प्यार ना करूं तो गरीबों को प्यार कर सकता हूँ, जो नॉर्मल लोग हैं उसको प्यार कर सकता हूँ। और हमारा पूरा ट्रायल रहेगा कि इकोनॉमिकली इनबैलेंस देश को खा जाता है, डेमोक्रेसी को खा जाता है। हमारी प्राइमरी ये कोशिश रहेगी कि सभी को समानता मिले, सभी को अपना हक मिले। और यदि आप आपके पास हंड्रेड करोड़ है तो क्या हुआ? चुनाव में ऐसा थोड़ा होता है। मुकेश अंबानी का वोट, वो एक मजदूर का वोट तो सेम ही है ना। और दूसरी बात यह है कि भाई साहब, आप पैसों से पावर क्यों खरीदते हो? हम नहीं खरीदने देंगे। हम लोगों में वैचारिक क्रांति भी देंगे, बंधानी जो हमारी जोगवाई है उससे भी सजाग करेंगे। और डेमोक्रेसी किसी पपा का मोनोपोली नहीं है, सभी का है, उसके लिए हम ट्राई करेंगे। बिल्कुल
बापू, आप विद्वान हैं, इसलिए सवाल आपसे पूछना बहुत आवश्यक है कि एक तरफ राजेंद्र पाल गौतम जो आम आदमी पार्टी के विधायक हैं, भगवान को गाली देते हैं, और दूसरी तरफ अरविंद केजरीवाल नोट पर लक्ष्मी और गणेश जी छापने की बात करते हैं। इन दोनों के बीच में बापू अपने आप को और भारत की जनता को कहाँ देखते हैं, यहाँ की जनता को भी कहाँ देखते हैं?
जी, सबसे आगे धर्म होता है। धर्म के बिना, धर्म का देखने का तरीका, कैमरा अलग अलग हो सकता है, लेकिन धर्म से जिंदगी शुरू होती है, धर्म से जिंदगी खत्म होती है। धर्म नहीं है तो कुछ नहीं है। गौतम जी का जो मामला है, अभी मुझे इसमें डीप में नहीं जाना है, प्रचार में जाना है, लेकिन वो पॉलिटिकल है। आप भी जानते हो कि बिल्कुल उसको वो था, वो एक गाँव था, गाय था, वो गाय था, उसको ऐसे ही मीडिया का साथ लिया, मेरा राम जाने क्या किया। बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं है। आप छिक खाएंगे ना, छिक, तो भी बोलेंगे कि ये छिक नहीं खा रहा है, चेपी रोग फैला रहा है। अरे भाई, ऐसे ऐसे आपके पास मुद्दे की कोई राजनीति है? मुझे बीजेपी को बोलना है। हाँ, केजरीवाल जी ने जो किया, इसमें क्या बुरा किया? यदि हिंदुत्व के नाम पे पूरे देश को आप बर्बाद किया, मैं बर्बाद शब्द इसीलिए यूज करता हूं कि मेरे पास कुछ देने को नहीं है तो मैं आपको लालच क्यों दूं? हिंदुत्व क्या होता है वो इस धर्म में कई बार डिबेट में बोला हूं भाई साहब, धर्म को शेर पे रखना चाहिए। आज तक दुनिया में किसी भी धर्म ने के अनुयायी ने, यदि मैं धर्म को यहाँ रखूँ तो मैं धार्मिक हूँ, लेकिन मेरे स्वार्थ के लिए मैं धर्म को पगथिया बनाऊँ, स्टेप बनाऊँ, तो मेरे से ज़्यादा अधर्मी कोई नहीं है। बीजेपी को ये सोचना चाहिए, केजरीवाल भी सही है। और जो आपने बताया वो कि गाली, कहाँ गाली दी भाई साहब, बनाई गई गाली है कि ऐसा हुआ ऐसा हुआ। कोई दूसरा हमारा विरोध करने के लिए कोई मुद्दा नहीं है। यदि मैं ये, ये मेरा, मैं, मैं तो सालों से ये वाइट पहनता हूँ, यदि ये इसमें समझो कि मैंने केसरी बदल दिया तो वो, वो ऐसे, वो अपने स्वार्थ से ही बोलेंगे। लेकिन आजकल लोग बहुत इंटेलिजेंट है, सब जानते हैं कि कोई मुद्दा नहीं है, तो बस ऐसा कुछ मुद्दा करो।
बापू, आपने चाणक्य की बात की, आखिरी सवाल मेरा आपसे, अब आपने कहा कि चाणक्य घर बैठ जाएंगे, मेरा आखिरी सवाल कि जब हम लोगों से बात करते हैं और राजनीतिक समीकरणों की बात करते हैं तो गुजरात के परिदृश्य में एक बात निकल के सामने आती है कि आम आदमी पार्टी जो है वो कांग्रेस का वोट काट रही है।
जी देखो, मैं नॉन पॉलिटिकली बात करूं तो यदि आप समझो कि निर्दलीय लड़ रहे हो, आम आदमी पार्टी को छोड़ो, तो वोट कोई प्रोडक्शन तो नहीं होता है। वोट जितना वोट एक असेंबली में होता है इतना ही होता है। आप समझो कि निर्दलीय लड़ रहे हो तो भी किसी एक का वोट तो कटेगा, या तो बीजेपी का कटेगा, या कांग्रेस का कटेगा, या आम आदमी पार्टी का कटेगा। बताने की बात है, बीजेपी को अपने कार्यकर्ताओं को उत्साह देने के लिए कोई मटेरियल बचा नहीं है। कांग्रेस तो यहाँ है ही, कहाँ थी कटेंगे, कटने के लिए होना तो चाहिए, है कहाँ? और जो निराशा है बीजेपी की कार्यकर्ताओं में, बहुत भयंकर निराशा है। उसको मोटिवेट, मैं, मैं मोटिवेटर हूँ ना, तो ये सारे कंसेप्ट अच्छी तरह पर्सनली जानता हूँ। बीजेपी को मोटिवेट, कार्यकर्ताओं को मोटिवेट करने के लिए कुछ नहीं तो थोड़ा बहुत मोटिवेट करता है कि आम आदमी पार्टी कांग्रेस का वोट काट रहे हैं। देखो, हम कांग्रेस का वोट काट रहे हैं या तो बीजेपी का वोट काट रहे हैं, उसमें मुझे डिप में पता नहीं है, लेकिन हम सरकार बना रहे हैं वो पक्का पता है जी।
आम आदमी पार्टी के बारे में गुजरात में जनता क्या तय करेगी, ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन हाँ, माणावदर में जैसे करसन बापू जैसे प्रत्याशियों ने गुजरात में आम आदमी पार्टी के साथ उतरकर इस लड़ाई को सियासत में पेचीदा बना दिया है, ये बात बिल्कुल ठीक लगती है। कैमरा पर्सन करण के साथ मैं चंद्रशेखर, माणावदर विधानसभा।